Yo what's up guys, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं I am fish और अभी मुझे यहाँ से एस्केप करना है। वैसे ये जो जगह है ना, ये इतनी भी ज़्यादा बड़ी नहीं है और ना ही यहाँ पर अपने बाकी फिश फ्रेंड्स हैं। मतलब हम लोग चाहते हैं हम लोग अपनी ही बिरादरी वालों के साथ जाके रहें और वहाँ तक पहुँचने के लिए मुझे कोई रिवर या फिर कोई बहुत बड़ा ओशन या फिर कोई बहुत बड़ी लेक ढूंढनी होगी जहाँ पे बहुत सारी मछलियाँ हों और उनके साथ मैं खेल कूद पाऊँ। फिलहाल अभी ये जो बंदा है ना यहाँ पर खड़ा हुआ है, ये इसी के लिए रो रहा है। मतलब हम लोग ये कार वॉश कर रहा था उसने और एक बकेट में इसने पानी भरा हुआ था। हम लोग उस बकेट में आके गिरे और उस बकेट को घुमाता हुआ मैं यहाँ तक पहुँच गया था। फिलहाल अभी मुझे यहाँ से बाहर कैसे निकलना है मुझे ढूंढना होगा। मैं सोच रहा हूँ एक इधर नाली वगैरह हो तो अपना काम हो जाएगा। वैसे यार इधर बहुत सारे लोगों ने ना बहुत कूड़ा फेंका हुआ है इस पानी में। और यहाँ पर ये देखो, ये इंजेक्शन है, ये अपने चुभ सकता है और अगर ये चुभ गया ना तो हम लोग बहुत बुरी तरह मर भी सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर एक बहुत बड़ा फाउंटेन है और यहाँ पर इसमें एक पाइप मैं इसके अंदर जा सकता हूँ शायद से। प्लीज हो जा, ओ let's go. मैं इसके अंदर गया बट अटक चुका हूँ और कुछ अजीब होने वाला है। ये क्या, इसने मैं उठा के सामने वाले घर की छत पे फेंक दिया है और मैं इसकी पाइप में आके अटक चुका हूँ। देखो आप सभी को पता है भाई, मछली जल की रानी, जीवन उसका पानी है, इसलिए हमें हमेशा पानी में ही रहना है। और जब तक पानी अपने साथ है हम लोग किसी ओशन, किसी रिवर या फिर कहीं ना कहीं तो पहुंच जाएंगे। बस हाँ, हमें अपने बाकी फ्रेंड्स को ढूंढना है, उन तक पहुंचना है, क्योंकि मैं उनके बिना बिल्कुल नहीं रह सकता। ये क्या, हेलो भाई, आगे का रास्ता बनता। ओ वे, ये क्या भाई, एक सेकेंड, मैं वापस से एक छोटे से बाउल में आगे अटक चुका हूं जिसमें मेरे साथ एक और फिश है। अबे हेलो, एक सेकेंड, ये तो बड़ी पागल सी लग रही है मेरे को, इसकी बड़ी बड़ी आगे भोंदू है भाई, इसमें दिमाग नहीं है। ये एस्केप करवाने में शायद हमारी हेल्प नहीं करेगी। फिलहाल इस घर में मैं आ चुका हूँ किसी के किचन में, बस कोई यहाँ पर होना वरना वो पकड़ के हमें वापस ले जाके वहाँ पर रख देगा। वैसे इस गेम की जो फिजिक्स है ना भाई, वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। मतलब हमें फिश को ना बहुत अलग ही तरीके से कंट्रोल करना होता है। यहाँ पर म्यूजिक बज रहा है बट कोई है नहीं। ये सही मौका है यहाँ से भागने का। सामने वाला गेट प्लीज लॉक ना हो। अगर ये गेट लॉक हुआ तो मुझे, वैसे इधर एक कैट, इधर मैं बाहर एक गली में आ चुका हूँ और मैंने ना उधर कैट के फुटस्टेप्स देखे थे और मुझे अच्छे से मालूम है कि कैट को फिश बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। यार इस गेम में हमें बहुत ज़्यादा खतरा है। एक रास्ता आगे को जा रहा है, एक रास्ता पीछे को जा रहा है। मुझे मेरे हिसाब से ना पीछे वाले रास्ते पे चलना चाहिए। मतलब इसमें कोई ऐसा फिक्स रास्ता नहीं है, हम लोग कहीं से भी किधर भी जा सकते हैं। थोड़ा बहुत ओपन वर्ल्ड गेम है ये, मतलब थोड़ा बहुत क्या पूरा ही ओपन वर्ल्ड है। फिलहाल सामने सामने एक चेक पॉइंट है, थोड़ा सा कम स्पीड, पीछे पीछे, तू भी धक्का दे यार, तू भी तो एस्केप करेगा मेरे साथ, उसको मतलब ही नहीं है। अब जो करना है मुझे खुद करना है। अपने साथ ही जो फिश है ना, ये फ्री फंड में हमारे साथ साथ बाहर निकल लेगी। बट खैर इसमें उसकी भी क्या गलती है यार, उल्टा उसका और नुकसान हो गया होगा जो इसे खरीद के लाया था। रुक जाओ, पता नहीं कैसी अजीब सी जगह पे आज मैं आ चुका हूँ, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा। ये लकड़ियाँ कभी भी टूट सकती है। ओ नहीं भाई, बच गए। ये जो ऊपर आप देख पा रहे हो ना येलो कलर का, ये एक चेक पॉइंट है। बाय चांस मैं इधर उधर गिर जाता हूँ या फिर अपना ये जो ग्लास का बाउल है ये फट टूट जाता है तो अपना जो गेम है वो उस चेक पॉइंट से कंटिन्यू हो जाएगा। भाई इधर का जो रोड है ना वो भी अंडर कंस्ट्रक्शन है और जो थोड़ी बहुत ही लकड़ी के फट्टे लगे हुए हैं <laughs> इसके ऊपर इन प्लैंक्स के थ्रू मैं पार करता हुआ एक दूसरे रास्ते पे आ चुका हूँ। यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा चालू रोड है, ये चालू रोड मेरे को लग रहा है आज मरवाएगा। ओ नहीं, ये क्या था? ओ यहाँ पर पीछे कुछ ट्रैम्पोलिन जैसा था, बट ठीक है मैं यहाँ पर एकदम मस्त आ चुका हूँ। फिलहाल एक चेक पॉइंट मिल चुका है। कोई गाड़ी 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 आ रही, गाड़ी आ रही, मैं आगे कुछ आ रहा हूँ। नहीं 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 नहीं, ओ यार तोड़ गई। लास्ट टाइम तो मैंने एक छोटी सी गलती कर दी, बट इस बारी मैं कोई भी मिस्टेक नहीं करने वाला हूँ रास्ता क्रॉस करने में। एक गाड़ी जा चुकी है बट सामने से एक कार और आ रही है, तो मैं चुपचाप से अपना पीछे आ जाता हूँ। मुझे कोई जल्दबाजी नहीं, आप आराम से जाइए। फिलहाल ये वाला जो रास्ता है ना ये बिल्कुल यहाँ से स्ट्रेट जा रहा है और फटाफट मैं यहाँ से नीचे चलता हूँ, पता नहीं है किधर को जाने वाला है। अभी ना मुझे थोड़ा बहुत ऐसा डर लग रहा है कि शायद कोई ना कोई कैट आएगी और मुझे और मेरी इस दूसरी वाली पार्टनर फिश को पकड़ कर ले जाएगी। ये वाला रास्ता सेफ है ना भाई? प्लीज़, मेरे को बहुत डर लग रहा है ये सीढ़ियाँ कहीं अपने ग्लास बाउल को तुड़वा ना दे। नहीं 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 नहीं, ये मेरे हिसाब से सेफ है। सारी स्टेयर्स मैं उतर चुका हूँ और अभी ओ वेट, ये कहाँ गए हम? मुझे ना थोड़ा सा सेंटर होकर जाना होगा, ठीक है। मतलब लास्ट टाइम तो एकदम ही पूरा लेफ्ट चले गए, अभी एकदम सही है। Let's go 3 2 1। अभी अपनी ये जो ग्लास बाउल है ये बुगाटी बन चुका है, फुल स्पीड में हम लोग जाने वाले हैं। <laughs> अबे भाई पता लगा सामने कोई कार आ रही है और बहुत बुरी तरह मैं उसमें ठुक जाऊँ। नहीं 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 नहीं, मुझे कोई गड़बड़ नहीं चाहिए। Let's go, full speed में रास्ता क्रॉस हो गया। और ये क्या, हमारा ग्लास बाउल एक दूसरी लेक में आके भिड़ चुका है और अपनी जो पार्टनर फिश है वही, हेलो, तेरे को कुछ पता भी है तेरे साथ क्या हो रहा है? ये तो जैसे नींद में हो, नींद की दवाई खिला दी क्या? <laughs> पता नहीं इसका क्या सीन है। बाकी हाँ, अभी ना गाइस हम लोग एक ओशन के या फिर एक सामने बड़ी लेक है, नहीं एक बहुत बड़ा सी है, ये ओशन है, मतलब हमें उसमें पहुंचना है और अब हम एस्केप हो जाएंगे, शायद से यही फाइनल होना चाहिए। बाकी वहाँ तक पहुँचने के लिए यहाँ पर ना मुझे कोई भी ड्रेन या फिर कोई भी नॉर्मल पाइप वगैरह नहीं नजर आ रही है। इधर ना शायद से कुछ फाउंटेन्स है, इसके अंदर जाऊँ क्या? ये किस चीज़ के हैं? मेरे को इसके अंदर ना जाके एक बार ही देखना चाहिए क्या। वो ये पाइप्स हैं अलग अलग जिसके अंदर घूम के मैं यहाँ से निकल चुका हूँ और घुमा के फिर आके मैं वापस से वहीं पर आ गया हूँ। कुछ इस टाइप का यहाँ पर भी एक है, इसके अंदर मैं जा, अच्छा इसकी प्रॉपर पाइप बनी हुई है और नहीं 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 नहीं, शायद से ये जो सबसे लंबे वाला है ना गाइस, मुझे इस तक पहुंचना है। और इस तक पहुंचने के लिए जो पाइप है वो ये वाली है, मतलब बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना पड़ेगा। ये वाली पाइप यहाँ से घूम के यहाँ तो क्रॉस है, ये कैसे पता चलेगा? मान लो मैं इसके साथ साथ जाता हूँ, ये गई यहाँ पर, सीधी गई, सीधे जाने के बाद ये यहाँ से राइट गई है, राइट जाने के बाद यहाँ पर पीछे भी एक रास्ता है। इस वाली को मैंने ट्राई करा था शायद से, सबसे पहले मैंने इसी को ट्राई करा, दोबारा चल के देखते हैं इसमें। Let's go, अंदर गए, ये घूमी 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 और ये घूम के सबसे बड़े वाले में आ गई, ये अटका, ये let's go. मुझे लग ही रहा था ऐसी कुछ होने वाला है। मैं जमीन पे कैसे आ गया? वेट, ओ इधर एक ग्लास, मुझे लग रहा था मैंने कुछ गलत कर दिया और मैं जमीन पे आ चुका हूँ। नहीं, ओ भाई हम लोग बस मरने वाले थे, but अभी हम लोग पानी में आ चुके हैं।
I'm just in Pepperush for the day. I better come see the Wild Dog Ridge. I live over in Yellington.
ये एक सेकेंड, अभी इसको control करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है।
I've been meaning to go to Yellington Market for ages. I hear there's this new Avo tree thing.
ओह ये यही मैं बोल रहा था, मतलब जैसा कि मैंने बताया इस गेम में काफ़ी ज़्यादा real Physics है।
Oh yeah, I saw Doris eating one the other day. It has this huge stone inside it.
और वो जो glass bowl था वो पूरा 360 था, उसे मैं कैसे भी ले जा पा रहा था।
It'll never catch on. Talk about totally.
बट ये थोड़ा सा ना हार्ड होने वाला है यार, रुक जाओ, मुझे इसकी स्पीड बढ़ानी है तो पहले थोड़ा सा नीचे नीचे ऐसे ऐसे करना होगा।
That is the view. The Wild River goes way up onto the moors.
बाकी लेफ्ट जाने नहीं नहीं नहीं, भाई गया।
Practically runs into the
<laughs> wait, बहुत बुरी तरह गिरूंगा। मतलब मेरे को लेफ्ट जाना है तो राइट को फोर्स देना है। और एक सेकेंड, रिस्पॉन। अभी मैं थोड़ा बहुत समझ चुका हूँ। सबसे पहले तो यहाँ से दोबारा से बाहर निकलते हैं। बाहर निकलने के लिए मुझे इसके अंदर जाना होगा और इसके अंदर से हम लोग जाके फटाफट इसमें से एक जंप मारेंगे। जंप मारने के बाद मुझे उस ग्लास बाउल में जाना है। फटाफट से मुझे क्लिक करना होगा उस डायरेक्शन में। प्लीज़ पहुंचा दो भाई जल्दी, एक जंप और फाइनली हम इसमें आ चुके हैं। हाँ Okay guys, तो अभी ना मैं इसको एकदम सही से कंट्रोल करना सीख गया हूँ और एकदम अच्छे से कंट्रोल करता हुआ मैं काफ़ी ज़्यादा आगे तक इसे लेकर आ चुका हूँ।
I'm just in.
बस मुझे आगे से यहाँ पर राइट मोड़ना है और सीधे जाना है।
Wild River goes way up onto the moors.
और फाइनली मैं एक चेक पॉइंट तक पहुँच चुका हूँ, बट ब्रेक लगानी होगी और ब्रेक लगाने के लिए मुझे पूरा पीछे आना है। बस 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 भाई, बहुत बहुत हो गया। हाँ अभी मुझे देखो वो रहा सामने बहुत ज़्यादा पानी है ना, मुझे वहाँ तक पहुँचना, बस अपना काम हो जाएगा। और वहाँ तक पहुँचने के लिए शायद से ये कोई कंस्ट्रक्शन साइट है, नहीं ये एक ब्रिज शायद से बन रहा है अभी। ठीक है मैं समझ गया हूँ। Let's go, यहाँ पर थोड़ी सी ब्रेक मारनी है। यार ये सच्ची में ना बहुत ज़्यादा अजीब हो रहा है, मतलब हार्ड अजीब की वजह से ही हार्ड हो रहा है क्योंकि इसे कंट्रोल करना बहुत हार्ड। वेट, हाँ हार्ड नहीं है बट हाथ बैठाने में थोड़ा सा टाइम जाएगा क्योंकि हमेशा हमारी आदत होती है हमें राइट जाना होता है तो हम राइट ले जाते हैं, बट यहाँ उल्टा हो गया पूरा सीन। मतलब आप समझ ही रहे होंगे शायद से, अगर आपको कोई बोल दे कि आपको जो काम राइट से करते हो लेफ्ट से करो, लेफ्ट वाला काम राइट से करो, बहुत अजीब हो जाता है। सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो आप लोग एक कभी लेफ्ट हैंड से लिख के देखो, लेफ्ट हैंड से खाना खा के देखो, कुछ उस टाइप का अजीब अभी मुझे फील हो रहा है।
भाई साहब तुम ब्रिज बना रहे हो, क्या बना रहे हो? एक प्लैंक तो सही से लगाया नहीं गया, इतने हल्के से जार से ये पूरा हिल गया है। अरे भाई भाई कौन है बे, जानबूझ के गिरा रहे हो क्या यार? एक फिश के पीछे, इसकी जान के पीछे सब पड़े हैं भाई। ओह वेट, ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा है यार, अभी मैं वैसे ही इसे कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ। ऊपर से पता नहीं कौन गिरा रहा है भाई, कौन है भाई, नीचे आ, दिमाग खराब कर रहा है। ठीक है फिलहाल मुझे यहाँ से एकदम सीधा जाना है, मुझे लग रहा है आगे। आ रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, गिर जाओ गिर जाओ, अच्छे से गिर जाओ बस। अभी ठीक है। <laughs> अब मुझे राइट जाना है, मैं समझ गया था। बड़ा अजीब रास्ता है ये, पता नहीं मैं जा पाऊंगा या नहीं। बाकी मैंने कितने बढ़िया तरीके से टर्न करा, ऐसे ड्रिफ्ट मार दी। ओ वेट, नहीं नहीं ज़्यादा तारीफ हो गई। अबे यार ये अटक जाएगा। नहीं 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 ठीक है ठीक है, ऐसे कैसे अटक जाएगा। Let's go. ये कुछ पाइप्स हैं जिसके ऊपर मैं अपने जार को लेकर आ चुका हूँ। हल्का फुल्का भी टेढ़ा मेढ़ा हुआ ना, ये नीचे जाएगा सीधा। ओ ओ आराम से आराम से आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं है। प्लीज़ एक चेक पॉइंट पहुँचा दो मुझे। मुझे यहाँ से राइट होना है। स्पीड कम करूँ क्या? आराम से, नहीं नहीं हो जाएगा हो जाएगा। स्पीड कम कर दूंगा तो उल्टा दिक्कत हो सकती है। फाइनली, ओ टूटे मत यार, क्रैक आ गया, क्रैक आ गया। बट ठीक है, मेरे को चेक पॉइंट चाहिए अभी, कुछ भी करके मुझे बस ये चेक पॉइंट चाहिए ताकि अगर मैं कहीं गिरूँ तो अपना गेम यहीं से कंटिन्यू हो जाए। फाइनली मुझे चेक पॉइंट मिल चुका है, अब सीधा भागाना है बस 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 बस। अभी आसान रास्ता है। शायद से अपना ये वाला जो स्टेज है ये क्लियर होने वाला है। भाई सही में ये बहुत ज़्यादा हार्ड था यार, मतलब इतना भी हार्ड। अरे यार पानी में फेंको मुझे। <laughs> नहीं जाऊंगा पानी में, भाग। हाँ गाइस, तो मैं यही कह रहा था कि ये वाला जो स्टेज है ना, हार्ड तो नहीं था, बट इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें न्यू ट्राई करने को मिले। मतलब पहले हम नॉर्मली अलग अलग तरीकों से एस्केप करें, बट उसके बाद ये जो जार आया इसकी अलग ही कहानी है। ओके गाइस, तो अभी फिलहाल मैं अपने जार को लेकर नेक्स्ट चेक पॉइंट तक पहुंच चुका हूँ। ये वाला उतना ज़्यादा हार्ड नहीं था, बट थोड़ा सा फिर क्रैक है। ओ बच गया भाई, ठीक है। मैं लास्ट टाइम जो गिरा था ना वो बहुत अजीब था, बट ठीक है अभी एकदम सही तरीके से आ चुके हैं। अब फटाफट यहाँ से इसको नीचे, wait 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 wait, ठीक है मुझे यहाँ से पीछे आना है। अब फटाफट से आगे लेके चलते हैं। आगे भाई बहुत अजीब रास्ता है यार, देख के डर लग रहा है मुझे, बट ठीक है कोई दिक्कत की बात नहीं, हम लोग एकदम मस्त कामयाब होके दिखाएंगे। वैसे गाइस अगर मैं चाहूँ ना तो इस स्टेज को एकदम स्लोली स्लोली जाके आराम से एक ही बार में क्लियर कर सकता हूँ, बट हाँ फिर स्लोली मजा नहीं आता ना। अपने को मैक्स स्पीड पसंद है, बट मैक्स स्पीड में बहुत ज़्यादा रिस्क है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। मुझे ब्रेक मारनी पड़ेगी वरना पता नहीं मैं कहाँ ही जाके गिरूंगा। भाई यहाँ पर ना दो तीन रास्ते हैं आगे जाने के, बट हर एक रास्ता बहुत अजीब है। मैं चुपचाप यहाँ से निकल रहा हूँ भाई, मेरे को कसम से कोई ढंग का रास्ता समझ नहीं आ रहा है। सामने जो रास्ता गया हुआ है वो ठीक था, बट ऐसा लग रहा था उसमें नीचे गिर जाऊंगा, फील आ रही थी ख़राब, इसीलिए मैंने राइट वाला सेफ रास्ता चुना क्योंकि यहाँ पर थोड़ी बहुत सनलाइट भी आ रही है। और फिलहाल अभी मुझे यहाँ से राइट, ओ ये कैसे भाई, ये क्या था? नहीं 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 नहीं, ओ कुछ भी भाई, ये पूरा ब्रिज गिरने वाला है मेरी वजह से, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। अबे कैसे घटिया इंजीनियर्स को काम दे रखा है। <laughs> भाई ये एस्केप होएगा। Let's go, कर दिया हमने। <laughs> ओके, अभी हम लोग एक बहुत बड़े ओशन में आ चुके हैं। ओशन के अंदर अब मेरे को चेक करना है अब क्या प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि ये जो बेचारी फिश है ना, इसकी लाइफ में हमेशा कोई ना। ओ ये तो अपने बाकी चार फ्रेंड्स हैं ना, बट इनके साथ तो सेम टू सेम अपने जैसा ही एक और फ्रेंड है, और इसको देख के ये नाराज हो गई है या फिर हो गया है। और ये ऐसा क्यों भाई? अब मतलब एकदम रियल टाइप स्टोरी है फिश की। और जब इसे धूप लगती है इसे काफ़ी अच्छा लगता है, और इसका रिफ्लेक्शन उस पर जा रहा है। ओह ओह, हमारी वजह से वो पानी में गिर गया। ओके, सनलाइट बहुत पसंद है यानी को देखना है आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। Let's go, बाहर आ चुके हैं और वापस से ये तो फुल एकदम मस्ती कर रहे हैं अकेले। क्या हमने यही सब देखने के लिए एस्केप करा था इतना तगड़ा? ओह तो अभी मैं समझा गाइज, हम लोग ने एक फिश को एस्केप कर दिया है, बट अपने जो बाकी तीन फ्रेंड्स थे ना, जिसे मैंने आपको बताया था कि एक पेट शॉप से खरीद के ले गए थे, वो अभी तीनों अलग अलग जगह पे हैं। मतलब जिसे हमने देखा शायद वो हमारा वहम था। तो एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है। हमें इन चारों को वापस से मिलाना है। ये एक मस्त फिश लाइफ है एक ओपन वर्ल्ड में, अलग ही मजा आने वाला है। बाकी देखते हैं मुझे नेक्स्ट किससे खेलना चाहिए। तो चलो गाइस, आज के इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना। इस वीडियो पर एम करते हैं 4 लाख लाइक के लिए, तो सभी लोग जाओ जल्दी से लाइक बटन दबा के गोल कंप्लीट कर दो, और चैनल पे तो चैनल को Subscribe करना। मुझे कमेंट में जाके जरूर बताना कि नेक्स्ट वाला हमें कौन से फिश से खेलना चाहिए।